इधर बालोद के तांदुला डैम से सिंचाई के लिए रोजाना दो हजार तिहत्तर क्यूसेक पानी छोड़ा जा रहा है। दुर्ग, बेरला, बेमेतरा क्षेत्र में कम बारिश होने की वजह से लोग लगातार बांध से पानी छोड़ने की मांग कर रहे थे, जिसके बाद
इसके बाद बांध से पानी छोड़ने का निर्णय लिया गया है। डैम में फिलहाल चौंतीस फीट पानी है।
वर्षा से जहां किसान चिंतित है कि उनके इस बार फसलों का क्या होगा, वहीं अब बालोद के तांदुला जलाशय से रोजाना दो हज़ार क्यूसेक से अधिक पानी जो है नहरों के माध्यम से किसानों के खेतों के लिए छोड़ा जा रहा है। इतना ही नहीं, बालोद जिले के अलावा दुर्ग, बेमेतरा और बेरला इन क्षेत्र के किसानों के लिए भी लगभग चालीस हजार हेक्टेयर से अधिक किसानों को ये जो पानी छोड़ा जा रहा है उसका लाभ मिलेगा। बालोद जिले के तांदुला के अलावा खरखरा और गोंदली जलाशय से भी पानी छोड़ा जा रहा है ताकि किसानों को खेती में किस, किसी प्रकार की दिक्कत ना हो। इस वक्त बालोद का जो तांदुला जलाशय है उसमें साढ़े चौंतीस फीट पानी भरा हुआ है, पर्याप्त पानी बताया जा रहा है और किसानों के लिए ये राहत की खबर है। I N H twenty four into seven के लिए बालोद से राहुल भूतड़ा।